हेलो Namaste Everyone, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ किस तरीके से आप लोग अपने स्नैपचैट की जो फ़ोटोज़ एंड videos जो क्लिक करते हैं तो उसको आप लोग अपने camera roll में कैसे ला सकते हैं। क्योंकि यार क्या होता है, जब हम लोग ऐसे डायरेक्टली फ़ोटो वगैरह यहाँ से सेव करते हैं या सेव वाले ऑप्शन, तो इसमें सीन ही होता है कि जैसे हम लोगों ने यहाँ पे सेव कर ली तो वो क्या होता है कि यहाँ पे हमारे स्नैप वाले सेक्शन में चले जाता है, जो कि memories में चले जाता है, जबकि हमें इसको camera roll में चाहिए। camera roll में जाने से मतलब ये होता है कि जो भी आप फ़ोटोज़ एंड videos को सेव कर रहे हो डायरेक्टली आपके यहाँ पे गैलरी में चली जाती है, तब ताकि आप दूसरे एप्लीकेशन में भी उसका यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप अपने Instagram स्टोरी पे अपलोड कर सकते हैं। लेकिन जब आप अभी करेंटली यहाँ पे सेव कर रहे हैं तो वो यहाँ स्नैप्स में आ रही है या memories में आ रही है। तो कैसे आप लोग इस सेटिंग को फिक्स कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ, ताकि आप जो फ़ोटो या वीडियो सेव करें वो डायरेक्टली आपके camera roll या फिर आपकी फ़ोन स्टोरेज या मोबाइल स्टोरेज में आ जाए। उसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा प्रोफाइल वाले आइकन पे, यहाँ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद हमें यहाँ पे आना पड़ेगा memories में। देखिए ये वाला memories का एक ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, हू कैन में यहाँ पे memories का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। memories पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक save button वाला एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, save button पे जाना है आपको, यहाँ पे क्लिक कर देना camera roll ओनली, ठीक है। सो camera roll कर देते हम लोग यहाँ पे डन। और यहाँ पे मैं आपको अब बता देता हूँ, देखिए अब यहाँ पे रिसेंटली हमने स्नैप जो करी थी इससे पहले से अभी यहाँ पे सेव हुई थी। अब मैं आपको यहाँ पे एक फ़ोटो यहाँ पे सॉरी वीडियो क्लिक कर दी, हमने फोटो करते हैं, फोटो वीडियो दोनों सेव होने वाली है, बट मैं आपको फ़ोटो का एग्जाम्पल दे रहा हूँ। फोटो कर लिया, अब हम इसको सेव करते हैं तो ये सेव्ड हो चुकी है। अब मैं आपको बता देता हूँ ये हमारे camera roll में आ चुकी है। सो ये देखिए यहाँ पे हमारे camera roll में आ गई है, ये रही है वो फोटो जैसा ये आ चुकी है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर ये सेटिंग कर सकते हैं ताकि आपकी जो फ़ोटो और वीडियो आप लोग क्लिक कर रहे हो आपके मेमोरी कार्ड या फिर फ़ोन स्टोरेज में आ सके या फिर camera roll में आ सके। सो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे किसी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay tune with Manish4u.